कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले बिटकॉइन एंड इथेरियम के बारे में शॉर्ट टर्म एनालिसिस। फिलहाल यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है twenty two thousand three hundred and twenty one dollar पे ट्रेड कर रहा है। फिलहाल देखो तो बोरिंग सा लग रहा है क्योंकि दो दिन से लगातार मार्केट साइडवेज जा रही है। 200 डॉलर का मूवमेंट आ रहा है, 22,200 डॉलर के आसपास आता है, 22,400 डॉलर के आसपास जाता है। अब यहाँ पर कौन सा मूव बड़ा आ सकता है, फिलहाल हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? तो ऐसे देखो तो यहाँ पर ग्लोबली जो मार्केट है वो थोड़ा सा पॉजिटिव चल रहा है, बट Crypto मार्केट कहीं ना कहीं नेगेटिव चल रहा है। थोड़ा सा Crypto मार्केट पॉजिटिव होता है और कोई भी फंड मार्केट के अंदर टपकता है। आपने देखा होगा थोड़ा सा पॉजिटिव होता है और लोगों को यहाँ पर चकमा दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर मैं बार बार दिखाऊँ तो काफ़ी बार यहाँ पर लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी दी, यहाँ पर मार्केट ने एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दी और फेक आउट निकल के मार्केट नीचे गिर गई। उससे पहले यहाँ पर भी अपॉर्चुनिटी दी, फेक आउट निकल के मार्केट नीचे गिर गई। मतलब कि यहाँ पर बार बार जैसे रैली पकड़ता है या तो ब्रेकआउट देता है, ऊपर जाने की कोशिश करता है और यहाँ पर मार्केट के अंदर नेगेटिव न्यूज़ आ जाता है और मार्केट को गिराया जाता है। तो फिलहाल हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? तो फिलहाल कहीं ना कहीं देखा जाए तो हमें कंफर्मेशन के साथ ट्रेड करना चाहिए। मैं आपको बताऊं तो नीचे यहाँ पर एक आपको ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही होगी, यही एक सपोर्ट एरिया अभी बचा हुआ है। फिलहाल यहाँ पर देखो हम लंबे टाइम से ये एनालिसिस करते हैं, one time, two time and three time यहाँ पर आके मार्केट अटक गई है। अब यहाँ पर क्या मार्केट ऊपर जाएगी या तो क्या मार्केट नीचे जाएगी, वो एक यहाँ पर सवाल खड़ा हो जाता है। तो फिलहाल काफ़ी लोगों का कहना है कि मार्केट ऊपर जाएगी, काफ़ी लोगों का कहना है कि मार्केट नीचे आएगी। सिंपल सा लॉजिक है। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर आइडिया दे देता हूँ, एकदम अच्छा खासा आपको यहाँ पर यूजफुल होगा अगर आप स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर ट्रेडिंग करते हो। देखो यहाँ पर अभी कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि मार्केट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, क्योंकि नीचे एक अच्छा खासा सपोर्ट है, ऊपर फिलहाल देखो तो यहाँ पर फड आ रहा है, तो दोनों साइड पॉसिबिलिटी है। अब यहाँ पर मैं दोनों साइड एनालिसिस नहीं करूँगा, मैं आपको यहाँ पर कंफर्मेशन दे दूंगा। आप देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो लाइनें लगा दी। जैसे कि यहाँ पर मैं लाइन के बारे में बात करूंगा तो दो हॉरिजॉन्टल लाइन लगा दी, आपको रेड देखने को मिल रहा होगा। ऊपर का जो प्राइस यहाँ पर निकल रहा है 22,498, फिलहाल नीचे का जो प्राइस निकल के आ रहा है 22,144 डॉलर। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि मार्केट पहले किसको हिट करता है। सिंपल सा लॉजिक है, मार्केट पहले किसको हिट करता है। अगर मार्केट पहले नीचे को ये एरिया को हिट कर लेता है और फिर मार्केट रिकवर हो जाता है, जैसे कि 22,100 या तो 22,200 डॉलर के आसपास आपको कैंडल का ध्यान रखना है। कोई भी चार घंटे के टाइम फ्रेम के अंदर पहले यहाँ पर नहीं जाता है, बट पहले नीचे हिट करके मार्केट रिकवर हो जाता है, तो मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहेगी कि मार्केट यहाँ से बाउंस बैक होगा।
दूसरा लॉजिक कि भाई मार्केट नीचे नहीं आता है, 22,144 पे आता ही नहीं है और मार्केट पहले इस रेड लाइन को हिट कर जाता है 22,500 और वीक बना के रह जाता है। देखो हिट करता है 22,500 डॉलर को, फिर वहाँ वीक बना देता है और रिजेक्शन मिलता है। तो मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहेगी कि मार्केट गिरेगा। मैं जितना भी ये आपको बता रहा हूँ कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ, मैंने दो एरियाज बताए कि पहले किसको हिट करता है, इतना सा आपको याद रखना है, पहले किसको हिट करता है 22,144 या 22,498। पहले जिसको हिट करेगा उसका उल्टा होने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। ये हमारा सिंपल सा लॉजिक है, याद रखना। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर पहले ऊपर हिट कर जाता है 22,498, फिर चार्ट रिजेक्ट हो जाता है। एक घंटे के टाइम फ्रेम के अंदर देख लेना कि इसको हिट करने के बाद चार्ट रिजेक्ट हो जाता है, तो फिर आपको शॉर्ट करना है 22,600 डॉलर के ऊपर स्टॉप लॉस लगा के शॉर्ट कर देना है। और टारगेट पहले ये देख लेना है तकरीबन 22,200 और उसके बाद नीचे का टारगेट काफ़ी बड़ा है। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हो जाती है तो नीचे का टारगेट काफ़ी बड़ा है, जैसे कि सबसे पहला जो टारगेट आएगा वो हमारा ए टारगेट आएगा, तकरीबन देखा जाए 21,363 डॉलर। ये हमारा सिंपल सा एनालिसिस हो जाता है। अभी फ़िलहाल मैं कंफर्मेशन आपको दे रहा हूँ, कंफर्मेशन के साथ हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। याद रख लेना यहाँ पर मैंने आपको क्या बातें बताई, अगर याद नहीं रहा है तो फिर से एक बार वीडियो प्ले कर लेना, काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। और इस बार ये वर्क कर गया तो मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में कि मैं यहाँ पर कैसे एनालिसिस किया, मैं आपको सिखा दूंगा, जो सीक्रेट है मैं आपको बता दूंगा बिल्कुल। अगर ये सक्सेस होता है हमारा कि भाई पहले यहाँ पर हिट कर दिया, रिजेक्ट हुआ, रियल में गिर गया, तो फिर मैं आपको बता दूंगा कि कैसे पॉसिबल हुआ। अब यहाँ पर बात करते हैं इथेरियम के बारे में। इथेरियम का प्राइस फिलहाल ये चल रहा है one thousand five hundred and sixty four dollar. अब इथेरियम के लिए देखा जाए तो इथेरियम ये दिखा रहा है कि बिटकॉइन अभी गिर सकता है, पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि इथेरियम का एक टारगेट हिट नहीं हुआ है। आप देख लो, ये जोन के अंदर आया था, यहाँ पर सपोर्ट बनाया था, यहाँ पर रेजिस्टेंस था, तो अभी फिलहाल ये टारगेट आना चाहिए। अब यहाँ तक इथेरियम गिरा ही नहीं है। इथेरियम का प्राइस फिलहाल चल रहा है one thousand five hundred and sixty four dollar. अब ये जो जोन बन रहा है तकरीबन बन रहा है पंद्रह सौ डॉलर के आसपास। तो इथेरियम के लिए यही एक मामला बन रहा है, मतलब आप अभी इसमें शॉर्टिंग के बारे में सोच सकते हो, कहीं ना कहीं एक स्टॉप लॉस के साथ। अब यहाँ पर स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाएंगे, अब स्टॉप लॉस के बारे में बात करूँगा तो स्टॉप लॉस ये जोन में कहीं होना चाहिए पंद्रह सौ पंचानवे के आसपास, one thousand five hundred and ninety five dollar के आसपास स्टॉप लॉस लगा के हम शॉर्टिंग कर सकते हैं। थोड़ा दूर रखना क्योंकि ये विक मार देते हैं और ऐसे हिट करवा देते, थोड़ा दूर रख के यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा के फिलहाल के लिए एक बार खुद खुद जांच करने के बाद ये वाला टारगेट देख लेना।
तो कहीं ना कहीं इथेरियम मेरे को ये दिखा रहा है कि मार्केट यहाँ पर गिरने वाला है, क्योंकि इथेरियम भी मैच होना चाहिए, क्योंकि कहीं बार यहाँ पर इथेरियम बता देता है, प्रीवियस टाइम भी बता दिया था कि इथेरियम को अभी गिरना बाकी और रियल में गिर गया, तो ये काफ़ी बार बता देता है। तो कहीं ना कहीं ये मैच करना है, तो यहाँ पर इथेरियम ये दिखा रहा है कि मार्केट अभी क्रैश होने वाली है। तो शॉर्ट में फोकस करना, बिटकॉइन के अंदर ध्यान रखना, बिटकॉइन का जो एनालिसिस किया है ट्राई करना इस बार स्टॉप लॉस के साथ करना, दोनों साइड स्टॉप लॉस, ऊपर का स्टॉप लॉस रहेगा 22,550 डॉलर के आसपास, और नीचे अगर आप लॉन्ग पकड़ते हो तो आपका स्टॉप लॉस रहेगा 21,700 के आसपास आपका स्टॉप लॉस रहेगा। ज़्यादा यहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ेगा, 22,000 और 21,700 डॉलर। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।